हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, बहुत लोगों की क्वेरीज आ रही थी कि कितना सीट बाकी है वेस्टर्न रेलवे, जो कि आपका आरआरबी अहमदाबाद के अंतर्गत में आता है। तो दोस्तों, इसके अंतर्गत एक जो कैंडिडेट है जो RRB group D 2018 के कैंडिडेट है, तो इन्होंने आरटीआई डाली थी। तो आरटीआई में क्या जवाब आया तो उसका सारा डिटेल आप दोस्तों इस वीडियो में देख पाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट्स के लिए। सो फ्रेंड्स, आपको दिखाते हैं वो आरटीआई का रिप्लाई, आखिर क्या रिप्लाई आया और कितने सीटें बाकी है दोस्तों कैटेगरी वाइज, तो सारा डिटेल में हम आपको दिखाएंगे जिसका जवाब आया है। तो चलिए दोस्तों, हम डायरेक्टली चलते हैं आरटीआई के रिप्लाई में और आपको दिखा देते हैं वो पीडीएफ जिसमें सारा कुछ डिटेल मेंशन है जो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा दिया गया है कैंडिडेट्स को। तो दोस्तों, कैंडिडेट का डिटेल के साथ आपको सारा कुछ दिखाएंगे ताकि आपको यकीन हो जाए और आप लोगों को पूरी जानकारी हो जाए कि आरआरबी अहमदाबाद में कितनी सीटें बाकी है। ताकि दोस्तों डायरेक्टली अब आरटीआई में चलते हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हो ये आपका आरटीआई है का जवाब है वेस्टर्न रेलवे की तरफ से, और ये देखिए क्लियरली हम मेंशन कर दिया गया है और यहाँ पर कैंडिडेट का पूरा डिटेल यहाँ देख सकते हैं आप दोस्तों। और यहाँ देखिए दोस्तों क्या है सब्जेक्ट में, तो सूचना अधिकारी अधिनियम 2005 के अंतर्गत सूचना प्रदान करना, ठीक है। तो आपकी भी दोस्तों अगर कोई क्वेरीज है किसी भी जोन में, तो आप अपना क्वेरीज अब अपने दुविधाओं का हल पा सकते हैं। सिंपल एक आरटीआई अप्लाई करने से वहाँ पर आपको जवाब मिल सकता है, ठीक है। आरटीआई कैसे आपको अप्लाई करना है, अगर, अगर आपके पूरा प्रोसेस आपको जानना है तो दोस्तों इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाकर वो पूरा प्रोसेस मैंने ऑनलाइन कैसे करते हैं तो वो आपको बताया है स्टेप बाय स्टेप, तो आप उसकी जानकारी ले सकते हो। वीडियो में डिस्क्रिप्शन है, उसका लिंक आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों इसको देख लेते हैं पहले। तो संदर्भ आवेदन के दिनांक 27/11/2020 का आवेदन है, ठीक है दोस्तों। तो आवेदन में इन्होंने क्या लिखा था, यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है। तो आपका आवेदन दिनांक 27/11/2020 इस कार्यालय में प्राप्त हुआ। इस संबंध में सेक्शन 54 आरटीआई एक्ट 2005 के तहत संबंधित विभागीय अधिकारी द्वारा प्राप्त सूचना की प्रति संकलन की जा रही है। तो दोस्तों वहाँ पर जो मुख्य सूचना आयुक्त रहते हैं तो वो क्या जवाब यहाँ पे दे रहे हैं तो वो आपको बताया जा रहा है। तो आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, यदि आप संलग्न सूचना से सहमत नहीं है तो इस पत्र प्राप्त होने की तिथि से 30 दिनों के भीतर अपील निम्नलिखित अपील प्राधिकारी को कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ बताया जा रहा है कि जो अगर आप कोई आरटीआई अप्लाई करते हो और आप आरटीआई के रिप्लाई से संतुष्ट नहीं हो तो आपके पास एक अलग ऑप्शन है कि आप इसको री अपील कर सकते हैं, जिसके लिए आपको 30 दिन का समय दिया जाता है जो आपका मुख्य कार्मिक अधिकारी है उसके तरफ से, ठीक है। अब आगे आपको दिखाते हैं दोस्तों वो संलग्न, जहां पर आपको पूरी डिटेल में आपको पता चल जाएगा कितनी सीटें बाकी है कैटेगरी वाइज। सो फ्रेंड्स यहाँ देखिए तो कि कैंडिडेट का जो क्वेश्चन था वो आपका था, पहला नंबर है कि how many vacant seat in C E N two oblique two thousand eighteen now. तो दोस्तों कैंडिडेट का ये आपका सवाल है। तो वहाँ पर मुख्य सूचना आयुक्त जी जो सूचना के जो प्रबंधक है तो उन्होंने क्या जवाब दिया, तो after declaration of provisional panel part six, दोस्तों आप लोगों को जैसे पता है कि टोटल यहाँ पे छः पैनल घोषित हो चुके हैं वेस्टर्न रेलवे में। तो उसके बाद देखिए क्या लिखा हुआ, तो balance vacancy of non PWD are as under. तो दोस्तों यहाँ पर नॉन पीडब्ल्यूडी जो दिव्यांग नहीं है तो उनके बारे में ही यहाँ पर जानकारी है। तो टोटल तो दोस्तों कैटेगरी वाइज हम डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला आता है आपका यूआर यानी अनरिजर्व्ड, इसको जनरल भी बोल सकते हैं। तो यहाँ टोटल अड़सठ सीट बाकी है यानी 68। उसके बाद अगला आता है आपको ओबीसी, तो ओबीसी में 36 सीटें बाकी है यानी 36। उसके बाद एससी में 23, 23, एसटी में 14, 14। और इस तरह से दोस्तों टोटल सीट जो बाकी है अभी फिलहाल करंट सिचुएशन में वो आपका है 141 यानी 141, ठीक है। तो सेकेंड क्वेश्चन जो कैंडिडेट के द्वारा पूछा गया तो वो देखिए क्या है, तो how much time to take fulfil this vacancy. तो कैंडिडेट ने दोस्तों ये पूछा है कि इस 2018 के वैकेंसी को कंप्लीट करने में कितना समय लगेगा। तो दोस्तों इन्होंने क्या जवाब दिया, जो सूचना आयुक्त थे तो उन्होंने क्या जवाब दिया उसका आंसर आप देखिए यहाँ पर। तो under the provision of RTI act 2005 only such information can be supplied which already exist and is held by public authority और held under the control of public authority in the form as they held by the public authority. There is no provisional to create information or to interpret information or to solve the problem raised by applicant or to furnish replies to hypothetical question. तो दोस्तों यहाँ पर जो सूचना आयुक्त थे उन्होंने ये बता दिया कि वैसे क्वेश्चन जो पब्लिक अथॉरिटी को मिलता है यानी जिसकी आज्ञा उस डिपार्टमेंट देती है कि आप ये इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हो, तो वही इंफॉर्मेशन सूचना आयोग से आपको आरटीआई में उसका रिप्लाई देते हैं। ये दोस्तों एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है, ये कैंडिडेट के द्वारा पूछा जा रहा है कि कब इसका अंत होगा, कब पूरे वैकेंसी फुलफिल होगी। तो उन्होंने बोला कि ये एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है जिसका जवाब मेरे पास भी नहीं है कि कब ये कंप्लीट होगी।
अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन में। तो कैंडिडेट के द्वारा जो पूछा गया थर्ड क्वेश्चन वो देखिए यहाँ पर है। तो how many vacancy vacant for unreserved category. तो अनरिजर्व कैटेगरी के बारे में बताया जा रहा है, जो आपका है जनरल कैटेगरी बोल सकते हो। तो बैलेंस कैटेगरी देखिए यहाँ पर है, balance vacancy in unreserved non PWD is 68। तो दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि अड़सठ सीटें हैं अभी भी खाली है जो अनरिजर्व के लिए है। तो वहाँ पर अभी नए पैनलिस्ट आएंगे। अगर कैंडिडेट सफिशिएंट नहीं है तो दोस्तों नए लोगों को DV के लिए भी बुलाया जा सकता है। लेकिन ये दोस्तों अभी मैं अनुमान कर रहा हूँ, तो देखते हैं आगे के समय में क्या होता है, क्या नया DV लिस्ट आता है या फिर पैनलिस्ट आता है जो पेंडिंग वालों के लिए है। तो इसके लिए दोस्तों हमें थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा। हम उम्मीद करते हैं कि मिनिस्ट्री कैटेगरी के पहले पहले उससे पहले सारे जो सीट है group d 2018 के फुलफिल हो जाए और सारे पोस्ट में एलिजिबल कैंडिडेट है उसकी भर्ती हो जाए। तो दोस्तों इसके लिए हमारे चैनल पे आपको लगातार बने रहना पड़ेगा और साथ ही साथ आप दोस्तों हमारे डिस्कशन हमसे वन टू वन चैट करने के लिए ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। 2000 से ऊपर लोग इसका बेनिफिट अभी उठा रहे हैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में, तो दोस्तों वहां पर आप जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।